नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं CK News चोगामा की आवास को पश्ची मित्य पर्देश के मुझाफणागर जन्पद में एक संसनी केज मामला सामने आया है जिसमें एक 22 वर्षी यूवक साकिप की अपरण के बाद हत्या कर दी गई थी जिसका शाओ सौमवार को परासोली नहर के पास इस्तिते गड़्डे से ब्रामद हुआ है पुलिस नेस मामले में अप तक एक महिला समित तीन आरोपे को सलाखों के पीछे बेज जिया है साकिप की हत्या के बाद परीजनों में कोहरा मचा वाय और परीजन हत्या के आरोपे पर सक्त कारवाई की मांग कर रहे ह उसमें लगातार गुमशुदा के परियास जा रही थे जिसमें आज लड़के की डैड़ बोडी नहर के किनारे गड़े में कटीवी मिली है सुसंगत धारों में अभियोग पञजीगरत किया गया था जिनें तर्मीम किया जा रहा है तीनों को ग्रफतार कर पहले ही जेल बेजा जा चुका है शेश की ग्रफतारी के प्रियास की जा रहे हैं पोस्मार्टम और पंचनामा की कारवाई की जा रहे हैं जो भी दोशी है उनके विडिल सक्त कारवाई की जाएगी दिनांग तेईस को थाने पर एक गुमसूदगी की सूचना अंकित की गई थी उसमें लगातार गुमसूदगी के प्रियास जा रही थे आज उस लड़के की डेट बॉड़ी एक नहर के किनारे कड़े में मिली है सुसंगत धाराओं में अभ्योग को पंजिकृत किया गया था तर्मीम किया जा रहा है तीन अभ्योगतों को गिरफतार करके पूर में ही जिल बेजा जा चुका है शेश अभ्योगतों के गिरफतारी के प्रियास किये जा रहे है पोस्ट मॉर्टम और पंचैत नामागी कारिवाई की जा रही और जो भी दोशी है उनके विरुट सक्त कारिवाई की जा रही